हाय गाइस आज मैं बनाने वाली हूँ ramen hot pot सो ये ना बड़ी ही फेमस रेसिपी है। कोरिया में बहुत खाया जाता है, चाइना में बहुत खाया जाता है। अगर आप के ड्रामास देखते हो तो आपने देखा होगा और वहाँ पे ना रेस्टोरेंट्स भी है। यहाँ पे कन्वेयर बेल्ट में ना ये सारे इंग्रेडिएंट्स आते जाते हैं और ये ना लोग अपने फैमिली के साथ एंजॉय करते हैं। यहाँ देखिए मैंने सारी तैयारी कर रखी है, वेजीज चॉप कर लिए है, रैमन रख लिखा है, सीजनिंग रखी हुई है, डम्पलिंग्स भी यूज़ करने वाली हूँ मैं। Let's begin making our hot pot. So induction on करने के बाद ये मैंने थोड़ी सी सेटिंग कर ली यहाँ पर। मैंने करी का सेटिंग कर लिया। I was just struggling a little bit with it. So मुझे ना जैकपॉट की जो ये हॉट चिकन फ्लेवर में जो रैमन आता है ये मुझे बहुत टेस्टी लगती है। ये कोई फिफ्टी बक्स के अराउंड आती है। ये मैं ना नूडल्स के साथ आपको ये सीजनिंग मिलती है और एक टेस्ट मेकर मिलता है। ये ऑयल होता है। कढ़ाई को हल्का गर्म करना है और इसमें ये जो टेस्ट मेकर ऑयल है ना, ये मैंने यही यूज़ किया। मैंने कोई एडिशनल कोई दूसरा ऑयल नहीं यूज़ किया है। थोड़ी सी बारीक कटी हुई आपको गार्लिक लेनी है और उसको सॉटे करना है इस ऑयल में। और जब ये सॉटे हो रही थी ना, इतना अच्छा अरोमा आ रहा था। वेजिटेबल्स भी तैयार कर रखी थी। यहाँ पे ना धुला हुआ स्पिनच है, कैप्सिकम है, मशरूम्स है। अभी ना आप ना करीबन दो से ढाई कप पानी इसमें ऐड कर दीजिए इस कढ़ाई में and let it simmer, let it boil. इसमें जब ये बॉयल हो रही है ना, हम हमारे जो वेजीज प्रिपेयर किए हमने वो भी ऐड कर देंगे।
आप इसमें ढेरों वेजीज ऐड कर सकते हैं, जैसे कि कैरेट्स, कॉर्न, बीन्स। मेरे पास यही थी तो मैंने ये ऐड कर लिया।
रेडी करते हैं सूप का बेस। तो ये है ना जो जैकपॉट की सीजनिंग आई है नूडल के साथ, मैं वही ऐड कर रही हूँ। आप इसमें चिकन ब्रॉथ और वेजिटेबल ब्रॉथ ये सब भी ऐड कर सकते हैं। नाउ रेडी करते हैं हॉट पॉट का बेस। तो बेस में मैंने जो ये जैकपॉट के साथ सीजनिंग आई है ना, मैं वही यूज़ कर रही हूँ। आप इसमें कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप चिकन ब्रॉथ यूज़ कर सकते हो, आप वेजिटेबल स्टॉक यूज़ कर सकते हो, वो क्यूब जो आती है वो भी यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पर सीजनिंग ही यूज़ कर ली है। ये आप इनिशियली भी ऐड कर सकते हैं जब हमने पानी ऐड किया था, बट मैंने ये अभी ऐड कर दिया है। एंड इसको सब चीज़ों को ना बस उबलने दीजिए। ऐड करना है करीबन एक चम्मच dark soy sauce and chilli oil. अब मेरे पास चिली ऑयल थी नहीं तो मैंने हमारा देसी जुगाड़ जो है शेजवान सॉस, मैंने वो यूज़ किया है। एंड ये पूरे मिक्सचर को अच्छे से सिमर होने देना है, स्लोली कुक होने देना है। तो बेसिकली हॉट पॉट का कॉन्सेप्ट ही यही है, आप आप फैमिली के साथ बैठे रहते हो और आप इसे स्लोली स्लोली बनाते बनाते खाते रहते हो। अब हॉट पॉट को और टेस्टी बनाने के लिए मैं इसमें ऐड करूँगी चिकन सॉसेजेस। मेरे पास दो तीन पीसेस पड़े हुए थे तो मैंने वो भी यूज़ कर लिया। मैंने यहाँ चिकन सॉसेजेस जो पेपर एंड हर्ब वाली जो फ्लेवर की होती है, मैंने वही ऐड कर लिया है। Now it's time to add the star of the product, जो इस डिश पे चार चाँद लगा देगा। तो मैं यहाँ पर डम्पलिंग्स ऐड करने वाली हूँ। ये है वाओ के मोमोज़। ये ऐसे पैकेजिंग में आते हैं, सॉस भी होता है, मैंने सॉस नहीं यूज़ किया। I love dumplings, तो मैंने ना पाँच छः पीसेस ऐड कर दिए इसमें।
ये मुझे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है। ये स्टीम भी बहुत ही अच्छा लगता है, बट मैंने सोचा कि हॉट पॉट में भी बहुत ही इसका टेस्ट आएगा, तो मैंने ये भी ऐड कर लिया।
के साथ साथ ऐड कर लिया ये जैकपॉट के नूडल्स। आप कोई और भी नूडल केक यूज़ कर सकते हो, मैगी भी यूज़ कर सकते हो।
अब ये जो नूडल केक है इसे भी इसमें कुक होने रखते हैं हम। इसको करीबन तीन चार मिनट कुक होने लगते हैं, इंस्टेंट नूडल्स है तो। So this is, see how beautifully this hot pot is coming together, the steam, and this is a perfect recipe for winters. अभी विंटर्स भी यहाँ पर है तो ठंड में ऐसे गर्मा गर्म रामन हॉट पॉट खाने का मज़ा ही कुछ और है। अब ना अगर आपको पेपर का फ्लेवर पसंद है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। मुझे काली मिर्च का फ्लेवर बहुत पसंद आता है तो मैंने वो भी ऐड कर लिया। Hot pot is almost ready. इसे गार्निश कर लिया मैंने सेसमी सीड से। कोई भी कोरियन या जापानीज डिश सेसमी सीड्स के बिना इनकम्प्लीट होती है। इसमें स्प्रिंग अनियंस भी डलता है, बट मेरे पास स्प्रिंग अनियंस अवेलेबल नहीं थी। जो भी अवेलेबल इंग्रेडिएंट्स थे मैंने बस वही यूज़ करके मेरा ये हॉट पॉट बनाया हुआ है। See everything is come together. तो अब ना मैंने ये दाल वाली चम्मच ही ले आई बिकॉज़ मुझे चॉपस्टिक्स यूज़ करने नहीं आता है, तो मैं तो यूज़ करने वाली हूँ अपने फोक और चम्मच से ही पीने वाली हूँ। तो मैंने अपने आप को सर्व करने लग गई मैं यहाँ देखिए। और बताइए ये आपको कैसी लगी रेसिपी। मैंने एंजॉय किया इसे बहुत ज़्यादा। And see how beautiful the colour is come, all the veggies are cooked, sausages are cooked, and look how delicious this hot, ramen hot pot looks. Do try this recipe and let me know in the comment section how did you find it, and thank you for watching me. Please consider subscribing to my channel. Hot pots are perfect for those lazy days when you don't feel like cooking. Takes less time for preps and it is delicious.